Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं मनोज शर्मा और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर वैल्यूएशन ऑफ goodwill आगे कंटिन्यू। आपको याद हो पिछली क्लास तक हमने दो मेथड कंप्लीट कर लिए थे, Average Profit Method और सुपर प्रॉफिट मेथड। आज जो करने जा रहे हैं वो है कैपिटलाइजेशन मेथड। इसमें अपने आप में दो मेथड है कैपिटलाइजेशन में। जैसे हमने देखा था Average Profit Method में भी दो थे, सिंपल Average Profit Method और वेटेड Average Profit Method. ऐसे ही कैपिटलाइजेशन मेथड में भी अपने आप में दो वे हैं, एक है capitalisation of Average Profit Method और दूसरा है capitalisation of super profit method. ये दो मेथड लिख दिए। आज जो करेंगे वो Capitalization Of Average Profit करेंगे, उसकी कॉन्सेप्ट भी समझेंगे, क्या फार्मूला अप्लाई होगा और उसके क्वेश्चन भी करेंगे। नेक्स्ट क्लास में कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट कर लेंगे। अच्छा, एक और चीज बताता हूं, दोनों ही मेथड से goodwill हमेशा सेम आएगी। अब जरा देखो, पहले तो ये समझते हैं capitalisation of Average Profit Method क्या है। यहां पर goodwill number of purchase year नहीं होंगे, यहां हम कैपिटल को बेस बनाएंगे। कितनी कैपिटल हमने इन्वेस्ट कर रखी है उसी को क्या बोलते थे, कैपिटल एम्प्लॉयड। याद करो, जो बिजनेस में रन करने के लिए, बिजनेस को चलाने के लिए मनी इन्वेस्ट करी थी उसी को तो कैपिटल एम्प्लॉयड बोलते हैं। इसके दो टाइप थे निकालने के, आपको थोड़ा याद आ रहा हो, एक था Assets माइनस Liability और दूसरा बता रखा था आपको capital account plus current account plus जो है रिजर्व एंड सरप्लस। तो यानी कि ये मनी हमारी इन्वेस्ट है बिजनेस में, तो ये तो थी कैपिटल एम्प्लॉयड। भाई ये तो वो है जो हमने मनी इन्वेस्ट करी, इसके अकॉर्डिंग प्रॉफिट आना चाहिए, लेकिन हमारे profit due to goodwill reputation की वजह से ज्यादा आ रहे हैं। तो कितनी कैपिटल हम यदि इन्वेस्ट करते जो प्रॉफिट आए हुए हैं वो कौन सी कैपिटल पर आने चाहिए थे Normal Rate of Return से, उसको क्या बोलते हैं, capitalise value of firm. Clear हुआ? तो हमें वो वाली कैपिटल फाइंड आउट करनी है, उसी को बोलते हैं कैपिटलाइज वैल्यू ऑफ फर्म। यानी कि वो कैपिटल निकालो जो कैपिटल आपने इन्वेस्ट तो करी नहीं है बिजनेस में, लेकिन उस कैपिटल को इन्वेस्ट करते तब ये प्रॉफिट आने थे जो फर्म ने अर्न करे हैं। इसी को बोलते हैं capitalise value of average profit. Clear है कैसे दोनों कैलकुलेट है? कैपिटल एम्प्लॉयड तो निकालना आ रहा है, दोनों के डिफरेंस को ही क्या बोलते हैं, goodwill बोलते हैं। सुपर प्रॉफिट में तो बहुत ही आसान है, सुपर प्रॉफिट इनटू हंड्रेड करो divided by normal rate of return. इसको नेक्स्ट क्लास में करेंगे, आज ये करते हैं। देखो सबसे पहले ये कैसे निकलेगी, ये वो कैपिटल है जो हमने इन्वेस्ट नहीं कर रखी, मैं आपको जो बार बार रिपीट कर रहा हूं, लेकिन यदि हम इतनी कैपिटल इन्वेस्ट करते तब हमारे ये प्रॉफिट आने चाहिए थे। इसी को बोलते हैं capitalise value of business, capitalise value of firm या capitalise value of average profit. कैसे निकलती है देखो, ये Actual Average Profit और मल्टीप्लाई करो इसको हंड्रेड, डिवाइड करो Normal Rate of Return जो आपको क्वेश्चन में दे रखा होगा। या ये आपकी वो कैपिटल आ गई जो हमने इन्वेस्ट तो करी नहीं है, लेकिन हमें जो प्रॉफिट आया था यदि हम इन्वेस्ट करते इतना तो Normal Rate के अकॉर्डिंग इतना मनी हमें इन्वेस्ट करना था जिसकी वजह से हमारे प्रॉफिट आए।
कैपिटल एम्प्लॉयड तो आपको थोड़ा पता ही है कैसे निकलती थी, दो तरीके से थी, याद करो। माइनस liability थी, और ये चीज थोड़ी याद रखोगे, इसमें क्या चीज एक्सक्लूड करनी है Assets में। तीन Assets बताई थी आपको, एक तो goodwill यदि दे रखी हो बैलेंस शीट में, एक कभी भी नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट या खाली इन्वेस्टमेंट, और कभी आपको फिक्टिशियस Assets दे रखे हो, वो तीनों माइनस करोगे Assets में से। और ये या दूसरा क्या तरीका बताया था आपको, कैपिटल बताई थी आपको, प्लस आपके करंट अकाउंट के बैलेंस जो हैं क्वेश्चन में मेंशन होंगे करंट अकाउंट, ये कैपिटल अकाउंट करंट अकाउंट दोनों के बैलेंस, और प्लस कर दो इसके अंदर क्या चीज, रिजर्व एंड सरप्लस जो दे रखे होंगे, और रिजर्व एंड सरप्लस को तो कैपिटल एम्प्लॉयड बनती है। दो तरीके से बताई थी, Assets अप्रोच से और liability अप्रोच से। Liability साइड की आइटम दे रखी है तो liability से क्या क्या चीज लेनी है आपने, यदि फ्लक्चुएटिंग कैपिटल है तो खाली कैपिटल ले लो, और यदि फिक्स्ड कैपिटल है तो कैपिटल के बैलेंस भी और करंट अकाउंट के बैलेंस भी, भी वो बिजनेस में इन्वेस्ट हुए हुए हैं, प्लस हमारे जो प्रॉफिट्स हैं यानी कि रिजर्व एंड सरप्लस जो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स हैं, दोनों को मिला दोगे तो कैपिटल एम्प्लॉयड बन गया। या Assets अप्रोच से हो तो Assets माइनस liability हो गया। तो ये चीज क्लियर हो गई, यानी कि goodwill कैसे निकली, ये तो वो थी जो मनी हमने इन्वेस्ट करी, ये वो कैपिटल आई जो हमने करी तो नहीं है लेकिन करते तब प्रॉफिट आने थे इतने। इन दोनों के डिफरेंस को ही क्या बोलते हैं, goodwill. क्लियर हो गया। अब इसका एक क्वेश्चन करते हैं, उससे आपको और क्लियर हो जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गई कि कैपिटलाइज वैल्यू कौन सी है, यानी कि कैपिटल ही निकाल रहे हैं, लेकिन ये कौन सी कैपिटल निकाल रहे हैं जो हमने इन्वेस्ट नहीं कर रखी है, लेकिन यदि हम इतनी करते तब हमारे ये प्रॉफिट आने चाहिए थे, ये थे, तो वो कैपिटल निकाल लाओ, और जो एक्चुअल हमने इन्वेस्ट कर रखी है बिजनेस को रन करने के लिए उसको कैपिटल एम्प्लॉयड बोलते हैं। तो इन दोनों के डिफरेंस को ही goodwill बोलते हैं। क्लियर हो गया। अब क्वेश्चन करेंगे तब और क्लियर हो जाएगा। मैं क्वेश्चन को रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा हुआ है from the figures given below calculate goodwill according to the capitalisation of average profit method. नीचे कुछ फिगर दे रखे हैं जिससे हमें जो है goodwill फाइंड आउट करनी है capitalisation of average profit method. Actual average profit आपको दे रखा है 72,000। Normal rate of return 10% है। Normal rate of return का मतलब जो हमारे कॉम्पिटिटर अर्न करते हैं उसको क्या बोलते हैं, Normal rate of return. या जिस इंडस्ट्री में हम काम कर रहे हैं, जो बिजनेस हम काम करते हैं, उस बिजनेस के अंदर हमारे जो प्रॉफिट आएंगे उसको तो एक्चुअल प्रॉफिट या एवरेज प्रॉफिट बोलते हैं। लेकिन उस टाइप के बिजनेस में मिनिमम कितने की आपको रिटर्न आ जाएगी, वो रेट ऑफ रिटर्न है 10% का। Assets आपको दे रखी है 9,70,000, liability दे रखी है 4 लाख। कैसे करते हैं अब देखते हैं। तो लिख लो फार्मूला goodwill का, capitalise value of the firm और minus capital employed. Capital employed तो हमें आराम से पता है, जो मनी हमने इन्वेस्ट कर रखी है बिजनेस में, बिजनेस को चलाने के लिए, it is called capital employed. तो उसके दो मेथड बताए थे आपको कैलकुलेट करने के। एक था यदि आपको Assets और liability दे रखी है तो दोनों को माइनस कर दो, assets minus liability, capital capital employed आ गई। या फिर बताया था liability अप्रोच से, जिसमें उनकी कैपिटल लेंगे, उनके करंट अकाउंट और रिजर्व एंड सरप्लस। ये कौन सी कैपिटलाइज वैल्यू है, ये वो वाली कैपिटल निकालनी है जो हमने इन्वेस्ट तो करी नहीं है लेकिन उसकी वजह से हमारे प्रॉफिट आए हैं। यदि हम उतनी कैपिटल इन्वेस्ट करते तब हमारे प्रॉफिट आने चाहिए थे। तो कैसे निकलती है पहले तो ये निकालो।
Capitalise value of the firm देखो अभी आपको समझाया भी था, ये रहा, यहाँ लिख लो। इसको ऑफ फर्म कह दो आप या ऑफ एवरेज प्रॉफिट कह दो, मीनिंग एक ही है, याद रख लेना, दो मीनिंग नहीं है कहीं आप सोचो। क्लियर है? मैंने इसीलिए दोनों लिख दिए आपके। कैसे निकलती है ये, हमारे जो एवरेज प्रॉफिट क्वेश्चन में दे रखे हैं वो लिख लो और इनटू कर दो इसको 100 divided by normal rate of return. कैसे करते हैं देखो, एवरेज प्रॉफिट आपको 72,000 दे रखा है, ध्यान से देख लो क्वेश्चन में, इनटू करो 100 और डिवाइड करो रेट ऑफ रिटर्न 10, तो 7,20,000 आपकी capitalise value of average profit आ गई। यानी कि यदि हम इतनी मनी इन्वेस्ट करते बिजनेस में तब 72,000 अर्निंग आ रही थी, यदि हमारी goodwill ना हो तब की बात है। लेकिन हमने मनी कितनी इन्वेस्ट करी है उसी को कैपिटल एम्प्लॉयड बोलते हैं, पहले वो निकाल लो, इन दोनों के डिफरेंस को ही क्या बोल देंगे, goodwill. लिखो यहाँ कैपिटल एम्प्लॉयड। ये कैसे निकलती थी आपको बताया था, यदि आपको Assets और liability दे रखे हैं तो Assets माइनस liability, और बहुत ध्यान से सुनते जाना, Assets जब भी आप लोगे तो तीन Assets उसमें इंक्लूड नहीं करनी है आपने। यदि कभी Assets में goodwill दे रखी हो, यदि कभी Assets के अंदर नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट या खाली इन्वेस्टमेंट लिखी हो या फिक्टिशियस असेट, तीन Assets को माइनस करके लेंगे। अब इस क्वेश्चन में तो डायरेक्ट ही Assets दे रखे हैं, कुछ नहीं लिखा इसमें क्या इंक्लूड है, तो इसका मतलब वो चीज़ें एक्सक्लूड है। कि लिखो कितनी है, 9,70,000, बहुत ध्यान से देखते जाओ, माइनस करो liability कितनी दे रखी है, 4 लाख, ये कितनी आ गई, यानी कि 5,70,000 तो हमने मनी इन्वेस्ट करी है, उसी को क्या बोलते हैं, कैपिटल एम्प्लॉयड, याद रख लो। ये वो मनी है जो बिजनेस में हमने इन्वेस्ट करी, लेकिन हमारे प्रॉफिट इन्वेस्टमेंट के अकॉर्डिंग नहीं आए, उससे ज़्यादा आए हुए हैं। यदि हम ये कैपिटल इन्वेस्ट करते हैं तब प्रॉफिट आने थे 72। इन दोनों के डिफरेंस को ही क्या बोलते हैं, goodwill ही तो बोलते हैं। ये पुट कर दो यहाँ, भाई हमें दोनों ही चीज़ें तो पता चल गई। 7,20,000 तो फर्म की कैपिटलाइज वैल्यू है, यदि इन्वेस्ट करती तब प्रॉफिट आने थे 72,000, उसमें से माइनस कर दो 5 लाख कितना है 70,000, तो ये आपकी goodwill आ गई। कितनी आ गई, 1,50,000। यही तो आंसर था इस क्वेश्चन का। ये लो, ये समझ आ गया भाई। जो मनी हम इन्वेस्ट तो कर नहीं रहे, कम कर रहे हैं, लेकिन प्रॉफिट आ रहे हैं ज़्यादा, तो जाहिर बात है जो प्रॉफिट आ रहे हैं ड्यू टू goodwill आ रहे हैं, तो वो goodwill ये है 1,50,000, लिख दो ये goodwill, ये आ गई। क्लियर हो गया, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। अब एक और क्वेश्चन कराता हूं जिसमें कैपिटल एम्प्लॉयड फाइंड आउट करेंगे। आपको कैपिटल गिवन है, करंट अकाउंट के बैलेंस गिवन है और रिजर्व एंड सरप्लस, तो कैसे करते हैं उसको वो देखते हैं। लिखा है Yash and Karan were partners in an interior designer firm. दो पार्टनर है यश और Karan. Their fixed capital were rupee 6 lakh and 4 lakh respectively. Yash की कैपिटल दे रखी है 6 लाख और करण की दे रखी है 4 lakh. There were credit balance in their current account of rupee 4 lakh and 5 lakh respectively, और उनके credit बैलेंस दे रखे हैं। credit बैलेंस का मतलब है फेवरेबल बैलेंस, यानी कि माइनस में कैपिटल में नहीं है, नेगेटिव बैलेंस नहीं है।
The firm had balance of rupee 1 lakh in general reserve, और General Reserve भी दे रखा है आपको। The firm did not have any liability, firm की कोई liability नहीं है। They admitted Radhika into partnership for 1/4 share in the profit of the firm. उन्होंने Radhika को एडमिट किया 1/4 share of the profit. The average profit of the firm for the last 5 year were rupee 5 lakh, और आपको एवरेज प्रॉफिट दे रखे हैं 5 lakh. Calculate the value of goodwill of the firm by capitalization of average profit method. Normal rate of return in the business is 10%, और Normal rate of return कितना दे रखा है 10%। 10% का मतलब है 10% तक कोई goodwill नहीं है, उसको नॉर्मल प्रॉफिट बोलते हैं। उससे ऊपर जब जाएगी तो goodwill है। अब कैसे कैलकुलेट होगा, पहले तो फार्मूला ही लिख दो, ये रहा capitalise value of firm minus capital employed. Capitalise value of average profit बोलो या कैपिटलाइज वैल्यू ऑफ बिजनेस बोलो या कैपिटलाइज वैल्यू ऑफ फर्म बोलो, तीनों का मीनिंग सेम है। कैपिटल एम्प्लॉयड तो वो चीज है जो बिजनेस को रन करने के लिए फर्म ने इन्वेस्ट कर रखी है, और ये वो वाली वैल्यू निकालते हैं जिस वजह से, मतलब ये वो कैपिटल है यदि हम इन्वेस्ट करते तब हमारे प्रॉफिट आने चाहिए थे। तो पहले तो इसी को फाइंड आउट करते हैं कैसे निकलेगी। यही निकाल लो capitalise value of average profit. ये आपको कैसे बताया था, इसी को क्या बोलते हैं, ऑफ फर्म भी बोलते हैं, ध्यान रख लेना, ऑफ बिजनेस भी बोलते हैं। यानी कि ये हम वैल्यू निकाल रहे हैं फर्म की, वो वैल्यू निकाल रहे हैं जिस वैल्यू पर प्रॉफिट आने चाहिए थे यदि हम इन्वेस्ट करते तो। अब यहाँ देखते हैं, देखो कितनी बता रखी है एवरेज प्रॉफिट 5 लाख। इसका फार्मूला लिख लो पहले, क्या था फार्मूला एवरेज प्रॉफिट, और इनटू कर दो यहाँ पर 100, डिवाइड करो normal rate of return. Average profit question में देखो 5 लाख रुपी दे रखे हैं, लिख लो 5 लाख, इनटू करो 100 और रेट ऑफ रिटर्न अच्छी तरह से चेक करो 10% दे रखा है। ये आपकी आ गई 50 लाख रुपी, याद रखना। ये वो कैपिटल आ गई, यदि हम इन्वेस्ट करते तो इस कैपिटल पर नॉर्मल रेट से प्रॉफिट आने चाहिए थे, लेकिन हमने इतनी कैपिटल इन्वेस्ट नहीं करी, हमने कम कर रखी है। इन दोनों के डिफरेंस को ही goodwill बोलते हैं। अब यहाँ कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल लो। कैपिटल एम्प्लॉयड वो है जो मनी हमने इन्वेस्ट करी है। कैसे बनेगा कैपिटल एम्प्लॉयड, जरा थोड़ा याद करो। अब Assets और liability की आइटम नहीं दे रखी, मैंने आपको बताया liability अप्रोच से निकाल लेंगे। जितनी कैपिटल और करंट के बैलेंस है वो लिख लो और प्लस उसमें कर दो जो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है, जैसे General Reserve. यहाँ लिखो एक तो कैपिटल्स, तो Yash कैपिटल हो गई, और प्लस उसका करंट अकाउंट का बैलेंस भी है वो भी ले लो। एक और चीज याद रख लेना आप, ये इसका करंट का बैलेंस ले रहा हूं मैं, और प्लस करो इसके अंदर दूसरा करंट का कैपिटल और करंट के कैपिटल अकाउंट, तो आप करंट करंट अकाउंट और प्लस कर दो General Reserve आपको दे रखा है क्वेश्चन में। ये सबको 5 आइटम दे रखी है क्वेश्चन में, पांचों को ऐड कर दो। दो तो कैपिटल है पार्टनर की, दो ही उनके करंट के बैलेंस हैं और General Reserve है। अच्छा आपको एक चीज बताता हूं, जब फिक्स्ड कैपिटल होगी तो ये दोनों बैलेंस हमेशा पॉजिटिव रहेंगे, नेगेटिव नहीं हो सकते। लेकिन जो उनके करंट अकाउंट के बैलेंस हैं हमेशा क्रेडिट रहने चाहिए, किसी का डेबिट आ जाए तो उसको बोलते हैं नेगेटिव बैलेंस, तो उसके आगे माइनस का साइन लगा देना। या आप इनकी वैल्यू पुट करो, वैल्यू कितनी दे रखी है आपको, देखो एक 6 लाख दे रखा है, ये रहा, लिखो 6 लाख, प्लस करो उसका करंट अकाउंट का बैलेंस, वो आपको दे रखा है 4 लाख रुपी। फिर दूसरे की कैपिटल पुट कर दो, 4 लाख रुपी दे रखी है, और प्लस करो उसकी जो है करंट के 5 लाख रुपी दे रखे हैं, और General Reserve आपको 1 लाख रुपी दे रखा है, पुट कर दो 1 लाख रुपी। टोटल आप करते हो तो 6 और 4 कितना हो गया, 10 लाख, 9 19 20 लाख आ गया। ये क्या चीज आ गई, कैपिटल एम्प्लॉयड आ गई, जिसकी हमें जरूरत थी, ध्यान रख लो। तो ये चीज आ गई। ये क्या आ गई, जो मनी हमने इन्वेस्ट करी, और जो मनी हमने इन्वेस्ट नहीं करी, समझ गए, उसी को तो बोलते हैं capitalise value of the firm. 5 lakh earn करे हैं तो 5 लाख के लिए कितनी कैपिटल इन्वेस्ट करनी थी जो Normal Rate of Return से 5 लाख आए, तो कितनी करनी थी, 50 लाख, ये आ गई, लेकिन करी 20 लाख, तो आप 20 लाख पर 5 लाख रुपये अर्न कर रहे हो, 50 पर नहीं कर रहे, तो जो ज्यादा अर्न कर रहे हो वही तो goodwill है। लिख दो यहां पर कितनी आ गई आपकी कैपिटलाइज वैल्यू, ये तो 50 लाख दे रखी है, और माइनस कर दो इसमें से 20 लाख जो हमने इन्वेस्ट कर रखी है बिजनेस में, ध्यान कर लो ये क्लियर है। तो जो आपका आंसर आ गया कितना आ गया, ये रहा 30 lakh, it is your firm's goodwill. Clear है, ये आंसर था इस क्वेश्चन का, काफी अच्छा था भाई। कॉन्सेप्ट को समझ लो, वैसे रटो मत, दोनों में डिफरेंस है। Capitalise value of average profit या capitalisation Of firm या कैपिटलाइजेशन ऑफ बिजनेस, तीनों का मीनिंग सेम है। ये वो वाली कैपिटल है जो बिजनेस इन्वेस्ट तो करता नहीं है, लेकिन यदि इतनी इन्वेस्ट करता तब उसको 5 लाख रुपए आने थे Normal Rate of Return से। देखो ना, तभी तो हमने यहाँ 50 लाख लिखा। यदि हम 50 लाख इन्वेस्ट करते और हमारा नया बिजनेस हो, कोई goodwill ना हो, तभी तो हमें 5 लाख आने थे। लेकिन हमने क्या करा है, 50 लाख इन्वेस्ट नहीं कर रखे, हमने 20 लाख इन्वेस्ट करके 5 लाख रुपए अर्न कर रखे हैं। तो इसका मतलब हमारी रेपुटेशन है, उसी रेपुटेशन को ही तो goodwill बोलते हैं। तो ये आंसर था इसका, लिख लो यहाँ goodwill ये रहा। क्लियर हो गया। आज हमारा अब ये capitalisation of average profit method complete हो गया। नेक्स्ट क्लास में इसका बस लास्ट मेथड बच गया, कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट, उसको नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे। आप यहां तक प्रैक्टिस करो, कोई भी डाउट लगता है you will ask in comment section. आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है प्लीज इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video. Next class में जल्दी मिलते हैं।